प्रेंड्स इनका बहुत ज्यादा इस्तमाल होते है और इन्हे हम formative question word कहते है तो चलिये मैं आपको यह बताता हो So now subscribe this channel and like also So let's start class look at the white word attentively and try to understand this type of sentences How to speak this type of sentences So now look मैंने आलिखा formative question words How many यानि for number संख्या का बोध होता है कितना How much यानि for quantity मात्रा यह बतलाता है अब इस प्रकार का जो formative word है इसका इस्तमाल कैसे करें sentence में जब हमें संख्या बतलाने की आवशक्ता होती है तब इसका इस्तमाल करते है जैसे कुछ वाक की माध्यम से देखेंगे How many languages Can you speak इसका मतलब हुआ तुम कितनी भास आए बोल सकते हो इस तो यहां पर आपको समझना है सुरू में जो how many languages का इस्तमाल किये है तो इसका मतलब यह आप समझें सबसे पहले इसका लिखे है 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 ना इसी तरीके से बहुत सरा सेंटेंस आप बना लेते है जैसे और देखिए हाव मेनी एस्टुडेंट्स आर देयर इन योर क्लास कि इसका मतलब हुआ कि तुम्हारे कक्षा में कितने विद्यार्थी है तुम्हारे कक्षा में कितने छात्र है इस तरीके से बहुत सारा वाक का बनाते चलेंगे और भी वाक देखिए इसका मतलब हुआ कि वह एक बार में कितने आम खा सकता है वह एक बार में कितने आम खा सकता है एक टाइम का मतलब हुआ एक बार में हाव मेनी रसगुल्लास कैन राकेश एक बार में कितने रसगुल्ले खा सकता है इसी तरीके से बहुत सरा सेंटेंस आप बनाते चलेंगे है ना तो और वाक देखिए हाव मेनी बनाना कैन सी इट एट टाइम यानि वह एक बार में कितने केला खा सकती है इसी तरीके से आपको बोलना हो वह एक बार में कितने आम खा सकती है तो बोलेंगे हाव मेनी मैंगोज कैन सी इट एट टाइम तुम एक बार में कितने से खा सकते हो तो हाव मेनी एपल्स कैन यू इट एट टाइम इस तरीके से आप वाक बनाके बोलते चलेंगे, तो चलिए और कुछ वाक आपको दिखाता हूँ, जैसे आपको बोलना हो, कि वह लगातार कितने घंटे पर सकती है, तो बोलेंगे, how many hours, can see, read, continuously, यानि वह लगातार कितने घंटे पर सकती है, चलिए नेक्स्ट अब चलते है, चलिए अब चलते है, how much में, how many के बार में आप जान गए, how many के बार जो है, पूलरल नाउन आता है, how many के बार क्या आता है, पूलरल नाउन, how many plus, पूलरल नाउन, लेकिन, how much के बार जो है, on countable नाउन, यानि material नाउन आता है, material नाउन जिसको हम count नहीं कर सकते हैं, material नाउन, तो इसके बारे में आप जान गए, how many के बारे में, अब चलते हैं, किस में, how much में, तू देखिएगा, how much water can you drink at a time, मतला तुम एक बार में, तुम एक बार में, तुम एक बार में कितना पानी, पी सकते हो, कितना पानी, तो how much water, clear concept है, इसी प्रकार से बहुत सरा वाक बना लेंगे, how much milk, should a man drink, यानि किसी बेक्ती या किसी आदमी, या एक आदमी को कितना दूध पीना चाहिए, एक आदमी को कितना दूध पीना चाहिए, how much milk will you drink at a time, मतलब तुम एक बार में कितना दूध पीओगे, तुम एक बार में कितना दूध पीओगे, इसी तरीके से बहुत सरा वाक आप बनाते चलेंगे आसानी से, और बोलते चलना है, next देखिएगा, how much money will you pay for this work, मतलब आप इस काम के लिए, कितने पैसे भुखतान करेंगे, आप इस काम के लिए कितने पैसे भुखतान करेंगे, इसी प्रकार से बहुत सरा वाक आप बनाते चलेंगे बोलते चल जाएंगे और देखिए हाव माच वाटर इस बोटल में कितना पानी अटेगा इस बोटल में कितना पानी अटेगा इस तरीके से आप सैकुरोवाक बनाते चले जाएंगे लिए गई माइडीर प्रेंड्स हाव में और हाव मच में आपको अंतर समय ना होगा तब बोलेंगे हाव मेंदी का इस्तमाल कब करेंगे हाव मेंदी के बाद जो नाउन आएगा वह आउनिवल होगा और पूरडल होगा लेकिन हाव मच के बाद जो नाउन होगा उन मेटेरियल नाउन होगा जिसको आप खाउंट नहीं कर पाऊगे दोनों में यहीं अंतर है और इस तरीके से आप सैक्रो सेंटेंस बना के असानी से बोल लिजेगा concept किलियर है तो my dear friends इस वीडियो में इतना ही रहा thank you very much for watching this video and take care of you be positive be happy and protect yourself from coronavirus thank you very much